Hello everyone, welcome back to my channel PRASITU recipes and vlogs. तो आज मैं शेयर करने जा रही हूँ फ्रेंड्स holi special gujiya की रेसिपी। होली आने वाली है और लोग आपको पता ही है तरह तरह की gujiya बनाते हैं। तो आज भी मैं आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी gujiya की रेसिपी शेयर करूँगी, जिसकी स्टफिंग मैं बेसन से बनाऊँगी, मावा से नहीं बनाऊँगी फ्रेंड्स। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। और इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम gujiya का डो लगाएंगे। तो एक बड़ा हमने थाली ले लिया है और इसमें हम डालेंगे एक कप मैदा। और मैदा डालने के बाद अब इसमें हम ऐड करेंगे फ्रेंड्स घी। मोयन के लिए हमें घी डालना है, तो यहाँ पे हमने ले लिया है तीन से चार बड़े चम्मच घी और इसे हमने पिघला लिया था और इसे हम डाल देंगे। डालने के बाद इसे हमें अच्छे तरीके से इसमें मिक्स करना है। तो दोनों हाथों से अच्छे तरीके से इसे हम मिक्स कर देंगे। जो सारा मोयन है वो आटे में बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स हो जाना चाहिए। तो देख सकते हैं अच्छे तरीके से ये मिक्स हो गया है। और आपको इस तरीके से मुट्ठी बांध करके देख लेना है। अगर आपका जो आटा है ना वो मुट्ठी में अच्छे तरीके से इस तरीके से बंध जा रहा है, यानी आपका मोयन बिल्कुल परफेक्ट है। और अगर अभी नहीं बंध पा रहा है तो आप उसमें थोड़ा सा घी और डाल करके उसे अच्छे तरीके से और मिक्स कर दीजिए। उसके बाद हमने यहाँ पे ले लिया है वन फोर्थ कप दूध। तो इस आटे को हम दूध से गूँध रहे हैं। अगर आपके पास दूध नहीं है तो आप इसे पानी से भी गूँध लीजिए और थोड़ा-थोड़ा डाल करके इसमें दूध हमें आटा लगा लेना है। तो फ्रेंड्स आटा हमें बिल्कुल सख्त लगाना है, जैसा कि हम पूरी के लिए आटा लगाते हैं कुछ इसी तरीके का हमें gujiya का आटा लगाना है। तो देखिए बिल्कुल सख्त आटा हमने लगा करके रख दिया है और इसे हम एक बाउल में रख करके इसे ढक के रख देंगे आधा घंटा रेस्ट करने के लिए, ताकि जो आटा है वो थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। और स्टफिंग के लिए यहाँ पे हमने ले लिया है एक कप बेसन, हाफ कप ले लिया है नारियल, तो उसे हमने कद्दूकस करके ले लिया है। आप इसके जगह नारियल का बुरादा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और इसी के साथ इसमें ले लिया है वन फोर्थ कप जितना घी। घी हमारा मेल्ट किया हुआ है। और इधर हमने ड्राई फ्रूट्स ले लिया है, एक कप ले लिया है चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और दो से तीन हरी इलायची जिसे हमने कूट करके ले लिया है। तो कढ़ाई में सबसे पहले हम डाल देंगे घी और घी हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा उसके बाद इसमें हमें बेसन ऐड कर देना है। और बेसन डालने के बाद इसे हमें बस लगातार चलाते हुए भूनना है। तो कंटिन्यू चलाते रहेंगे। स्टार्टिंग में आपको ये थोड़ा सा ड्राई लगेगा, लेकिन ये जैसे ही आप इसे धीरे-धीरे चलाते रहेंगे तो आप देखेंगे ये बिल्कुल लिक्विड टाइप का हो जाएगा।
तो देखिए अभी ऐसे लग रहा है ये बहुत गीला हो गया है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये फिर ठंडा हो जाएगा हमारा घी जैसे ही, तो ये बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। तो बस इसे हमें कंटिन्यू ऐसे ही चलाते रहना है। गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखना है, लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे हम फ्राई करेंगे, इसको हम भूनेंगे। और तब तक भूनेंगे फ्रेंड जब तक कि जो हमारा बेसन है उसमें से बहुत अच्छा सा खुशबू नहीं आने लगता है। इसका आप देखिए कि थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है। देखिए कलर चेंज हो गया है, तो यहाँ पे हमें गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। उसके बाद इसमें हमें ड्राई फ्रूट्स और इलायची का जो हमने पाउडर बना करके रखा था और नारियल, उसे डाल देना है। डालने के बाद अच्छे तरीके से मिक्स करना है, क्योंकि ये मिश्रण गैस को ऑफ़ करने के बाद भी अभी गर्म रहता है। तो इसे अच्छे तरीके से मिक्स करके एक बर्तन में निकाल के रख देना है कि ये अच्छे तरीके से ठंडा हो जाए। जब हमारा मिश्रण ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो देख सकते हैं मिश्रण अच्छे तरीके से ठंडा हो गया है, कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है। तो यहाँ पे हम ऐड कर देंगे चीनी। चीनी डालने के बाद इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। तो जो हमारी स्टफिंग है gujiya की वो बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। और यहाँ पे देखिए जो हमने आटा रखा था तो आधा घंटा हो गया है और आप देख सकते हैं ये अच्छे तरीके से देखिए फूल भी गया है, सॉफ्ट हो जाता है थोड़ी देर बाद आप देखेंगे तो। तो बस इसे भी हम मसल करके एक बार और ऐसे गूँथ देंगे ताकि ये अच्छे तरीके से और भी सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद इसमें हमें छोटी छोटे बिल्कुल पेड़े तोड़ लेना है, तो बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं तोड़ेंगे क्योंकि gujiya जो हमारी होती है उसे में बहुत पतला बेलना होता है, तो बिल्कुल छोटा छोटा पूरी पूरी से भी छोटा सा लोई हमें तोड़ना है। तो सारे को देखिए हमने तोड़ लिया है और हाथों से इसे हमें गोल गोल करके लोई बना करके तैयार कर लेना है। तो देखिए एक हमारा बन गया है और इसी तरीके से हम अपने सारे जो पेड़े हैं उसे लोई बना करके रेडी कर लेंगे। तो सारा हमारा जो लोई है वो बन करके रेडी हो गया है। तो अब हम इसे बेलेंगे। तो चौकी बेलन की सहायता से इसे हमें बेलना है। तो चौकी पे रख देंगे और देखिए इसे हमें घुमाते हुए बेलना है फ्रेंड्स। अगर आपको बेलने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस पर थोड़ा सा घी या रिफाइंड या कुछ भी तेल लगा सकते हैं। लगा करके देखिए आपको एक बार घुमाना है, बेलना है, फिर आप हाथों से इसे घुमा दीजिए और फिर बेल लीजिए। तो इस तरीके से क्या होता है, जो हमारा गुजिया का पूरी है ना वो बिल्कुल पतला अच्छे तरीके से बेल जाता है। इसमें आपको सूखा जो मैदा है उसका इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि जब हम फ्राई करते हैं तो वो फिर तेल में जाता है और फिर वो काला काला करता है तेल को। तो घी या रिफाइंड कुछ भी लगा करके आप इसे बेल सकते हैं। तो देखिए तीन से चार पूरी को हमने बेल करके रेडी कर लिया है और अब हम gujiya बनाएंगे।
तो गुजिया बनाने के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने ले लिया है गुजिया का साँचा, इसी से आज हम गुजिया बना रहे हैं। तो बस इसके ऊपर हमें पूरी को रख देना है। रखने के बाद थोड़ा सा इसमें हाथों से हम इस तरीके से इसमें गड्ढा बना लेंगे और इसके बाद इस पर जितना की स्टफिंग आ जाए, दो से तीन टेबल स्पून जितना भी आ जाए, इसे हमें भर देना है। तो फ्रेंड्स एक साइड में स्टफिंग आपको अच्छे से भरना है। अगर अच्छे से जब हमारे गुजिया में स्टफिंग नहीं रहता है तो क्या होता है, जब हम इसको फ्राई कर देते हैं फिर वो पिचक जाता है। तो गुजिया अच्छे शेप पे बिल्कुल प्रॉपर दिखे, इसके लिए आपको स्टफिंग को बहुत ही अच्छे तरीके से भरना होता है। तो देखिए इसको बेल दिया है। इसके बाद हमें साइड में लगाना है पानी। पानी लगाने से क्या होती है, हमारी गुजिया कभी भी फ्राई करते समय फटती नहीं है। तो पानी लगाने के बाद इसको फिर हम प्रेस करके इस तरीके से बंद कर देंगे, थोड़ा सा दबा देंगे ताकि ये अच्छे तरीके से बंद हो जाए। और देखिए जो हमारी गुजिया है वो बन गई है। और इसी तरीके से हम अपनी दूसरी गुजिया को भी बना लेंगे। तो सबसे पहले पूरी को हमें रखना है और इसमें हमें स्टफिंग भर देना है। और उसके बाद साइड साइड में पानी ज़रूर लगाएँ, क्योंकि जब हम पानी नहीं लगाते हैं तो फ्राई करते समय गुजिया तेल में ही बिल्कुल फट जाती है और अगर एक भी गुजिया फट गई तो पूरा तेल को ख़राब कर देती है। तो इसीलिए अगर आप पानी लगा करके इसको बनाएंगे तो ये कभी भी नहीं फटेगी। तो बस इसी तरीके से हमें अपने सारे गुजिया को बना करके रेडी कर लेना है। तो आप देख सकते हैं जो हमारी सारी गुजिया है उसे हमने बना करके रेडी कर लिया है और अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो कढ़ाई में हमने डाल दिया है रिफाइंड और आपको थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना है क्योंकि जो गुजिया है उस पर डूबी रहती है तो बहुत बहुत अच्छे तरीके से फ्राई होती है। और तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा तो फ्रेंड्स तेल को हमें बिल्कुल हाई फ्लेम पे गर्म नहीं करना है, थोड़ा मीडियम जब हमारा तेल गर्म हो जाए देखिए तब हम एक एक करके अपने गुजिया को इसमें डाल देंगे। और डालने के बाद नीचे से थोड़ा सा ये सीख जाए उसके बाद हम इसे पलटते रहेंगे, अलटते पलटते हुए इसे हमें फ्राई करना है ताकि जो गुजिया है ना उस पर बिल्कुल इक्वल कलर आए, पूरा बराबर कलर आए। तो आप देख सकते हैं गैस के फ्लेम को हमने अभी लो रखा है। लो फ्लेम पे इसे बहुत अच्छे तरीके से धीरे धीरे फ्राई करना होता है। इससे क्या होती है, हमारी गुजिया बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। और अगर आप इसे हाई फ्लेम पे फ्राई कर देते हैं तो गुजिया तो बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, पर इसका जो गुजिया का लेयर है ना वो उतना क्रिस्पी नहीं बन पाता है और नहीं इसमें उतना अच्छा कलर आता है।
तो अगर आपको गुजिया पे बिल्कुल गोल्डन कलर बहुत अच्छा क्रिस्पी बनाना है तो आपको बिल्कुल लो फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है। लो फ्लेम पे आप फ्राई करेंगे बहुत ही अच्छा सा कलर आता है और बहुत ही ज़्यादा गुजिया क्रिस्पी भी बनता है। तो बस इसे हमें पलटते रहना है, चारों साइड से पलटते रहेंगे ताकि बस इस पर अच्छा सा कलर आ जाए। तो देख सकते हैं बहुत अच्छा कलर गोल्डन कलर का हमारे गुजिया पे आ गया और हमारी एक भी गुजिया फटी नहीं है। तो बस अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching.